MSME के अस्तित्व में आने के बाद से स्तंग के अध्यक्ष केके जहा के नित्रितु में उद्योग पतियों की समस्याओं के निराकरण को लेकर पदाधी कारियों द्वारा लगातार प्रयास किया जाता रहा है। कुछ समस्याओं का निराकरण हो भी चुका है कुछ होने की कगार पर है अध्यक्ष द्वारा समस्याओं के निराकरण करने शासन से पत्राचार किया जाता रहा है MSME के अध्यक्ष के के जाने ग्रैड एसीय निउस से चर्चा करते हुए 36 सरकार के कार्य और उद्योग हित में की गई पहल निराकरण को लेकर चानकारी आज हमारे साथ मौझूद है MSME जिला उद्योग संग दुर्ग के अध्यक्ष के के जादी MSME के अस्तित्व में आने के बाद से ही उद्योग हित के लिए लगाता RAM MSME के अध्यक्ष आजी के नेत्रतु में समस्त पदाधिकारियों द्वारह, सठश्यों द्वारा कारिय किया आता रहा है इसतर पर भी कई समस्याओं को जगत से जोड़ी क recognizelling को लेकर वह अध्यकारों जन प्रतिनी दियों का उबद कराया जा चुकि अब आज स्वयम हमारे साथ मौजूद है कि जादी आए हम इनसे ही जर्चा से जाने का प्रयास करते हैं जादी चुकि अभी सरकार को का एक वर्च सेश रह गया है इस दौरान अभी आप लोग को कितनी जुसा महातुर्पूर मांगे रही हैं आपको क्या लगते हैं सरकार का हम एक साल नहीं मानते हैं हमारे जैसे वेक्ती थोड़ा सा ज़्यादा इसमें चाहिए कि एक टर्म और आईगा भूपेश बगेल अभी पहले तो एक टर्म अभी जो आएंगे उसकी बात करें तो हम एक साल नहीं मानते हैं लेकिन आप लोग के भासा में जदी एक साल है तो वो भी सही सरकार बहुत ज़्यादा एंसेमी के परती अपना रूची दिखाया है और यहां के उद्योग को 36 गर के उद्योग को उन्होंने प्रार्थिमिक्ता के साथ जो भी कटनाईया थी उसको सॉल्व किया एक होता है खाले डिमांड करो लेटर लिखो लेटर फाइल हो जाएगा उसका काम तो होना नहीं और आपको अखवार में छपाने के लिए मैंने मुखमंत्री को पत्र दिया केद्रिया मंत्रिक पत्र दिया होने के लिए हो जाता है ऐसा मुखमंत्री भुपेश बगेल जी नहीं है मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले इनसे मैं मांग किया था 36 गर लगू शाहा कुछ दोग संग के बाइनर पर अजे महासची मैंने मांग किया था बिलासपूर में जो हमारा राश्ट्रियर मेला को धाटन करने आये थे तो मैं बोला था कि सर ऐसा है कि यहां पर जेम आ गया है जेम से खरीदी हो रही चतीसगर सासन में जितने भी हो रहा है इस में चतीसगर सासन में जो बैठे होगे हैं CSIDC के लिए क्योंकि आज तक CSIDC के थूख खरीदी हो रहा था उस पर जेम आ गया सेंटरल गवर्मेंट उसमें कम्पिटिशन बहुत ज़्यादा हो गया और सासिम को भी समय पर माल नहीं मिलता था तो उन्होंने अपने निस सचिव से या किसी से बात किये जो भी किये और उन्होंने तत्काल गोसना कर दिये कि ज़िए ये चीज जेम के जगा CSIDC फिर से बहाल हो सकता है तो मैं अवस्य करूँगा और ठीक डेड़ होना के बाद उन्होंने कैबिनेट से पास करवा करके ना केबल उसका गोसना किये बलगी CSIDC से पूरे परदेश का माल खड़ी दी सुरू हो गया जो हमारा प्रोड़क्ट था दूसरी बात फ्री होल्ड जमिन का बिगत 20 साल 25 साल से हम लोग मांग कर रहे थे अन्य स्टेट में हुआ भी था लेकिन वो मांग जो था एक कागज के टुकरा पर रखा रहता था हम भी आपस लेटर लिखते थे वहां भी फाइर हो जाता था लेकिन हमारे मानिया मुखमंत्री जी ने बड़ा संजीर्गी से उस बात को लिए और फ्री होल्ड के गोस्णा किये प्रारम में उन्होंने एक हेक्टेर की बात की थी बाद में जब कॉर्णा के समय था फिर घर में वर मिटिंग बुलाए थे निवास पर कि प्रदेश का उद्योग का क्या हज़ा बचा रहा कहां पर क्या तकलीफ हो उसमें हमको भी आमंत्रित क्या गया था उनके कारियाले में कुछ-कुछ आद्मी को बुलाते थे कॉर्णा कि बिजली में बहुत कटनाई हो रही थी रेट लेकर के उनका रेट को डिड़क्ट किया अब प्रदेश में सबसे बड़ी समस्या आ गए थी कि जमीन की उपलवदता की कभी थी कि इंडर्स्ट्रियल स्टे लिए जमीन नहीं बचाता कहीं पर इंडर्स्ट्रीज खोले ति इनों ने सब जगा-जगा पर इंडर्स्टा के लिए जमीन आवन्नित किये और उसको चालू करवा है उसका आवंटन चालू हुआ अब बस्तर में उद्यों को कैसे बढ़ा जा उसके लिए अलगतर निका लगा है तो सब जगा जितने भी चीज था और साथ ही साथ 36 गरसासन ने उद्यों को बढ़ावा देने के लिए जैसे कि बैंक में बिजली में और बहुत सारे ऐसे थे जैसे अस्टाम सुक में यह सब तरह की छूट दिये और मदद भी कर रहे हैं अब हमारी समस्या जो मचीव हुई है समस्या में जो है जैसमर जी एस्टी का प्रवेस हुआ और उसके पहले भैट था वैल्यू एडिसन टैक्स उस भैट के लिए हमने अन्रोज किया बुखमंतरी जी से कि यह भैट को या तो सबात कर दीजिए क्योंकि उस करोड़ा काल मे हो गए कितने कॉंटेंट चले गए कितने मालिक चले गए किसी के फाइल दुरूस्त नहीं है लेकिन अभी तब को पीछे लगा हुआ है या फिर टोकन अमॉंट लेकर कि इसको खतम करें एक अभी यह मांग लभी था जिसका हमारे पास जवाब भी आया है कि इसको विचार ह हो रहा है वो जवाब मैं आपको प्लग भी करा दूंगा बुख मंत्री कारियाले से जो आया है तो बैट का काम ऐसा है कि हो जाएगा हमको पूरे उमीद है चुकि जादी बैट के लिए आप आपके दौरा पूरो में मुगे मंत्री को पत्र भी लिखा गया था उसकी लगा रहा हूँ और उसकर साहन्मुति पुर्वक विचार हो रहा है हमें उनके कारी सैली के हिसाब से पक्का हमें विश्वास है कि हमारा कारी बहुत जल्दी हो जाएगा कि संपत्तिकर को लेकर के भी चर्चमतिी संपत्तिकर लेकर रटाए जाने की मांगों लेकर त Commerce में किसे तरह की कोई उतर आया गया है मुखी मंत्री प्रूरे प्रदेश में आकार मचाहत मेंनागरनिगम को तो मैंने मुक्पस्तिक ठोदन मैं आवधन दिया है या निबदन किया है उनसे कि यह प्रदेश ऐसा होना चाहिए जो MSME प्रदेश का वो प्रपटी टेक्स मुक्त होना चाहिए क्योंकि नगरपाली का निगम जो है कई पर ले रहा है कितने आज में हाई कोट से रहात ले आ है कितने जगह पर टेक्स ले रहा है कितने जगह पर टेक्स की छूट है बहुत सारे इसमें लंबा एक कहानी बन चुकी है तो मैं मुखमंत्रीजी से आगरा किया है उन्हें पत्र भी दिया है कि इसको 36 गड़ को MSME 36 गड़ के MSME जो है उसे क्या कहते हैं इससे मुट्ट किया जा प्रपर्टी टेक्स से हमें यह भी आसा ही नहीं पूर विश्वास है होगा बहुत जल्दी होगा यह भी वर्तवान में देखा जाए तो लाइट इंडस्टेल एगया विलाई एवी इंडस्टेल एगया यहां पर उद्योग किस तरह की समस्या है व्याप्ता जिसका निराकरण काफी लंबे वक्त बाद भी नहीं किया जा सका है देखें क्या है कि इंडस्टेल इस्टेट है उद्योग तो छोटा हो बड़ा हो सब का हम लोग और्दोगिक संगेठन से जुड़े हुए है सब के लिए है लेकिन क्या होता है कि जदि सब में हम पर अडाने लगे तो गलत है मुकमंत्री भी अपने नीचे सब को अधिनस्त कर दिया है यह मंत्री वो मंत्री वगेरा वगेरा तो हम जो है केवल MSME को देखते हैं और MSME का समस्याई जो है काम की अब उतनी समस्याई नहीं रही जैसे पहले था क्योंकि अब सब को जोरत पढ़ गया खुरनाइक बाद अ और आपको बताओं कि एक अथेंटिक अभी नहीं आया लेकिन मैं पताना चाहरा हूं कि छाबनी चोग से ले करके हदखोज के जो पूल है वहाँ तक कंक्रीटिंग रोड का लगवक सेंक्शन हो चुका है और लाइट इंडस्ट्रिल इरिया का पहला रोड जो है SS हस्पिटल के बगल से और वहाँ तक छाबनी में मिलाने के लिए जो रोड है इसका अभी कंक्रीटिंग का मैंने उनसे निवेदन किया था लगवक सेंक्शन हो गया अधिकरित रूप से मैं इसलिए इसको अभी नहीं गोजना कर सकता बता सकता क्योंकि हमारे पासों कोई पत्र नहीं आए लेकिन हो गया इसके लिए मैं बदाई देना चाहता हूं उद्धूर विवाग को खासकर के श्राशन को कि अभी सब्सक्राइब करना है अब उनके लिए कुछ ने बचा रहा था वह बात तो हो चुकी है फ्री होल जमीन में अब हमको करना है आगे होकर क्या उनके लिए कुछ ने बचा रहा जो अभी सब के जोँआन पर है और जो अभी सबसे बढ़ा समस्य है वो प्रपर्टी टैक्स है प्रपर्टी टेक्स mush प्रदेस के अनशंगटन में उठाय होय है वह बड़ी जोर सोर से उठाया है और सबको उमीध है कि THIS सब मिदल सील मुखमंत्री जो है हमारे जो उद्ध् दर्द को समझते हैं, वो मुकमंतरी जी जरूर इसको कर देंगे, क्योंकि और समस्या तो रहा ही ने, जैसे कॉरुना काल में, इन्होंने प्रदेश के पूरे उद्योग पती को दस-दस करके बुलाए अपने निवास पर, और सबसे चर्चा किये, एक गंटा, दो-दो गंटा क्या तकलिफ हो रहा, कौर्णा है, कौर्णा की समय में, नहीं बुला सकते हैं, तो उसके बाब जो दि बुला है, उसी समय सारे इंडस्ट्री बंद हो गए था, ऑक्सिजन सिलिंडर के लिए, उन्होंने जाकर करके उसके लिए सेंट्रल से लड़ करके, सारे उद्योग को अक्सिजन सिलिंडर देख करके, फिर से उद्योग मौ अक्सिजन जागरित किये, ऐसे मुक्यमंत्री के पास कोई लंबित मांग तो है नहीं, जो मांग अपुरा करता है, इसलिए याद नहीं रहता, क्या मांग बच गई? जाजी, अगर उद्योगों से हट करके बात की जाए तो जुकि भगवारंग का विवात काफी जराया हुआ है, हाली में मुक्यमंत्री द्वारा एक बयान दिया गया है, जिससे लेकर कि बदरंदर द्वारा लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है, बयान पर आपत्ती चता में बुलता है कि अरे भाई इस अब बात मत करो ही तो सन्यासी हो गए, सन्यासी मतलब भगवावस्त्र धारन कर लिए, या तुलसी के माला पहन लिए, तो जो आदमें तुलसी के माला या भगवावस्त्र पहनते हैं, उनको बोलते हैं कि सन्यासी हो गए, तो सन्यासी हो तो इसका हो गया वो रंग पाना ओने जो भाजबा यह सब धर्म के नाम पर खेल खेलते हैं कोई इसमें दम नहीं भगवा बसता धार्ण करते हैं जो सन्यासी हो लेकिन यहां तो सब पर कर लिया है देखो जो भी लगता हो गले मंगम जाबान के चल देते हैं मैं यह ने बोल दो कि जो आगे की बात है लेकिक उसमें कोई दम नहीं है सब कपड़ा पांते हैं ठीक तो है जिसको जो मन वो पहन आजकर तो क्या करते है बास्तुक हिसाब से हरेक कलर को हरेक दिन पहनने लगानो इसका मतलब क्या हुआ हरेक दिन हरेक कलर पहनते हैं जैसे गुरुबार है तो बोलता है कि उस दिन पिला पहनो मंगरवार है तो लाल पहनो बुद्वार है तो हरा पहनो तो क्या मतलब हुआ हाला पानने तो हम मुसल्मान हो गए ऐसा तुर्ज होगा या माल लीजे कोई लाल पानने तो हम क्या हो गए ऐसा नहीं है यह सब गलत है जाजी आप से आखी सौरी हरी डाव द्यूश कि ट्रयास कियाएं अमारा MSME का 20 debats हमने करुना काल में MSME का घठन किया था और MSME लगाता है चाहे बिलाए France ido टील प्रम वहां पर हमारे साइय को योग है वहां के लिए हम लड़ते है अपनी बात को रखते हैं केंदर सरकार से भी अपने बात को रखते हैं और हमए ब्लाख करते हैं उस सिद्धान पर बिगत मैं लगवर 40 साल से काम कर रहा हूं और काम करते रहूं यह थे हमारे साथ MSME जिला उद्योग संग दूर्ग के अध्याच के के जाजी जिनके दोरा हमें इस पर स्टूर्प से विस्तार से बताया गया उद्योग जगह से जुड़ी समस्याओं के निराकरण के लिए MSME दोरा लगातार घठन होने के बात सही किस तरह का प्रयास किया जा रहा है दिकान से समस्याओं को दियोग पतियों की समस्याओं को निराकरण हो चुका है जो कुछ पेंडिंग इनकी मांगे हैं वैट से संबंदित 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 अथ्वान ने मांगे उसके भी निराकरण के लिए लगातार प्रयास किया जा रहा हाली में जाजी को मुख्य मंत्री कार्याले से पत्र भी प्राप्ट होए वैट को ले करके इसी तरह तमाम समस्याओं का करमशा निराकर्ण होते जा रहा है चुकि यहां पे उद्योगी छेटर में संचालित आनेको छोटे बड़े उद्योगों में सेकड़ों हजारों की संख्या में कर्मचारी कारेर द ग्रेंड एशियर नूस के लिए केमरावन प्रमिर्जे के साथ संजे दूए